हर ट्रैवलर की ड्रीम डेस्टिनेशन है Goa. जी हाँ, Goa. Goa सिर्फ हम इंडियंस का ही फेवरेट नहीं है, यहाँ पे हर साल लाखों की संख्या में फॉरेनर्स भी विज़िट करने आते हैं। Goa इंडिया की वो जगह है जहाँ पे हर साल बहुत ज़्यादा टूरिस्ट आते हैं। सो गाइस, Goa अगर आप आने का प्लान कर रहे हैं, आप ग्रुप में आना चाहते हैं, चाहे सोलो चाहे आप अपने पार्टनर के साथ, हर ट्रैवलर को एक परफेक्ट आइटनरी चाहिए। Goa में कहाँ घूमा जाए, कहाँ खाया जाए, कहाँ स्टेज किया जाए, वाटर स्पोर्ट्स के क्या प्राइजेस हैं, बजट फ्रेंडली आइटनरी क्या रहेगी, कितने दिन की होनी चाहिए और कहाँ कहाँ घूमना चाहिए। सो, इस ब्लॉग में मैं आपको एक परफेक्ट आइटनरी देने वाली हूँ जो फोर नाइट्स फाइव डेज़ की होगी। बेसिकली लोग दो दिन के लिए भी Goa आते हैं, टेन डेज़ के लिए भी Goa आते हैं, तो it's up to you कि आपको अपने अकॉर्डिंग उसको कैसे प्लान करना है। सो itinerary समझने से पहले हमें Goa का मैप समझना ज़रूरी है। ये है Goa का मैप एंड Goa बेसिकली दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, north and south Goa. So so, इस व्लॉग में मैं आपको नॉर्थ एंड South Goa दोनों कवर करूंगी। Two days for North Goa and two days for South Goa enough है, बट अगर आप टेन डेज़ भी रहते हैं तो इसको आप धीरे धीरे करके ईजिली एक बीच दो बीच करके आप अपने अकॉर्डिंग इसको प्लान कर सकते हैं। सो अर्ली मॉर्निंग का फ़्लाइट पकड़ के आप Goa आ सकते हैं एंड फिर आप Calangute beach और बागा बीच को फर्स्ट डे पे एक्सप्लोर कर सकते हैं। ब्रेकफास्ट कलंगुट पे करके आप दोपहर में आराम से चिल करो कलंगुट पे, because इतना लंबा ट्रैवल के बाद थक जाते हैं। सो, जहाँ पे है वहीं पे एक परफेक्ट सा सनसेट देखो, because sunset को छोड़ के जाने में ना मज़ा नहीं है यार। Goa में हर दिन का सनसेट एंजॉय कर, और Goa आए और नाइट लाइफ नहीं एंजॉय किया तो ट्रिप ही इनकम्प्लीट है। तो फर्स्ट डे में ये भी कर डालना, टिटोस लेन चले जाना, बागा काफ़ी फेमस है।
काफी है ना।
सो डे टू में आप North goa के बाकी बीचेस को कवर कर सकते हैं, लाइक अरम्बोल, मैंड्रम, Vagator, अंजुना, चपोरा फोर्ट आप जा सकते हैं, दिल चाहता कि जहाँ पर शूटिंग हुई थी। एंड ऑल्सो अगर आप अंजुना वेडनेसडे को विज़िट करते हैं तो अंजुना में एक बहुत फेमस फ्ली मार्केट लगती है, तो आप वो भी विज़िट कर सकते हैं। अंजुना, Vagator, अरम्बोल ये सारा एक साथ ही है बीचेस, तो आप एक ही दिन में प्लान करके सबको विज़िट कर सकते हैं। बहुत सारी shopping and sea food try करने के बाद आप Vagator बीच के पास में एक फोर्ट है चपोरा फोर्ट, जो कि दिल चाहता मूवी से काफ़ी फेमस हुआ है, आप उसको विज़िट कर सकते हैं।
आराम से दोस्तों के साथ चिल करते हुए चपोरा फोर्ट से सनसेट देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा नज़ारा रहता है वहाँ। अब नाइट में हम कसिनो विज़िट कर सकते हैं। प्राइस पर पर्सन 1500 टू 2000 रहता है। पणजी में बहुत सारे अच्छे कसिनोज हैं। My favourite is Big Daddy. So so, अगर आपको कसिनो नहीं जाना तो आप किसी अच्छे शैक पे बैठ के या कैफ़े पे बैठ के गोअन सी फूड ट्राई कर सकते हैं। प्रॉन्स, क्रैब, फ़िश काफ़ी ईजिली अवेलेबल रहते हैं यहाँ पे। एंड इसी के साथ हमारा डे टू आज एंड हो गया। सो डे थर्ड पे हम पारा रोड विज़िट कर सकते हैं। आप चाहे तो इसे डे वन और डे टू में भी विज़िट कर सकते हैं। पारा रोड काफ़ी फेमस हो गया है डियर ज़िंदगी के बाद और काफ़ी सारे वेब सीरीज़ भी यहाँ पे शूट हुए हैं। दोनों तरफ बड़े बड़े कोकोनट के ट्रीज़ हैं ना यार, काफ़ी ब्यूटीफुल पिक्चर्स आती हैं यहाँ पे। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, यहाँ पे अगर आपको अच्छी रील, अच्छी फ़ोटो चाहिए तो आपको एकदम अर्ली मॉर्निंग में जाना है बिकॉज़ ये बहुत ज़्यादा क्राउडेड हो जाता है आठ बजे के बाद। पारा रोड करने के बाद आप जा सकते हैं फाउंटेन हर्स्ट। फाउंटेन हर्स्ट काफ़ी ब्यूटीफुल है। चारों तरफ कलरफुल पोर्टुगीज़ क्वार्टर्स बने हुए हैं। यहाँ पे अर्ली मॉर्निंग आइएगा तो आपको स्ट्रीट्स बिल्कुल खाली मिलती हैं, जिससे आप इजीली फ़ोटोग्राफ्स ले सकते हैं, रील्स बना सकते हैं। काफ़ी ब्यूटीफुल सी मैंने भी अपने इंस्टा पेज पे सारे शेयर की हुई है, आप वहाँ जाके भी देख सकते हैं। फाउंटेन हर्स्ट में काफ़ी सारे कैफ़ेज़ भी हैं, काफ़ी फेमस कैफ़े हैं। बेसिकली आप अर्ली मॉर्निंग आते हैं तो ब्रेकफास्ट के लिए आपको बहुत सारे ऑप्शंस हैं कैफ़ेज़ का, आप सबको एक्सप्लोर करें, ओल्ड Goa की वाइब लें थोड़ी सी। फाउंटेन हाउस में ब्रेकफास्ट करने के बाद हम ओल्ड Goa के चर्च विज़िट कर सकते हैं, Basilica of Bom Jesus, Sea Cathedral. Church visit करने के बाद हम मंगेशी टेम्पल को भी विज़िट कर सकते हैं, जो कि लता मंगेशकर जी ने बनवाया था Goa में। नाइट में आप अपने पास की किसी भी मार्केट से ढेर सारी शॉपिंग कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी मार्केट्स है Goa में। और फिर किसी शैक में या अच्छे कैफ़े में जाके आराम से बैठ के सी फूड एंजॉय करो। Goa आए हो तो सी फूड खाओ यार, जम के खाओ जितने दिन रह रहे हो Goa. सो, पूरा North goa विज़िट करने के बाद डे फोर पे आप South goa को विज़िट कर सकते हो। North goa से South goa 85 किलोमीटर्स की दूरी पे है, दैट मीन्स आपको दो से ढाई घंटा लग जाएगा। हम तो स्कूटी पे गए थे, बट मैं रिकमेंड करूँगी आप लोगों को कि आप लोग या तो कैब करें नहीं तो टैक्सी करें। एंड ड्रिवन कार्स भी अवेलेबल होती हैं तो आप वो भी रेंट कर सकते हैं एंड जा सकते हैं ईज़िली। South Goa में आप Palolem beach, Colva beach, Cola beach visit कर सकते हैं। South Goa काफ़ी पीसफुल एनवायरनमेंट आपको देता है। जहाँ पे North goa काफ़ी शोर शराबा, वहीं पे आप South Goa में बिल्कुल अलग माहौल देखिएगा, एकदम शांति। तो जिन लोगों को शांति पसंद है उन लोगों के लिए तो पूरा का पूरा South Goa ही बना हुआ है।
South Goa में सबसे फेमस बीच है पालोलेम एंड कोला बीच। पालोलेम जहाँ पे एकदम शांति वाला माहौल रहता है, काफ़ी अच्छे आपको रिसोर्ट्स मिल जाते हैं स्टे के लिए। वहीं पे कोला बीच अपने कायाकिंग के लिए काफ़ी फेमस है एंड इस बार ही हमने कायाकिंग को एक्सप्लोर किया कोला बीच में। आप भी नेक्स्ट टाइम जब Goa का प्लान करें तो कायाकिंग ज़रूर ट्राई करें गोला बीच में। ये काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है। ब्लू लगून में बहुत अलग सा वाइब देता है ये जगह यार। डे फोर में South goa के बीचेस घूमने के बाद आपके पास दो ऑप्शन हैं। आप North goa से इतना दूर आते हैं तो या तो आप दो दिन स्टे करिए South goa में, अगर आपका फाइव डे का ट्रिप है तो आराम से आप उस दिन वो उसी बीच पे रिलैक्स कर सकते हैं full day, and next day आप काबो डी रामा फोर्ट जा सकते हैं। एंड गाइस, काबो डी रामा फोर्ट से सनसेट तो ज़रूर देखिएगा, ये वर्थ वॉचिंग है। South goa का सबसे बेस्ट सनसेट यहीं होता है। उसके बाद आप आराम से किसी शैक में या किसी फेवरेट आपके कैफ़े में बैठ के आप सी फूड को एंजॉय कर सकते हो, अलग अलग फ़िश ट्राई कर सकते हो काफ़ी ईजिली हर जगह। सो, ये तो हो गई हमारी आइटनरी की बात। अब कुछ बेसिक क्वेश्चंस होते हैं जो फर्स्ट टाइम Goa जा रहे होते हैं उनके माइंड में होता है कि आपके वाटर स्पोर्ट्स के क्या चार्जेस रहेंगे, वाटर स्पोर्ट्स कहाँ कहाँ किस किस बीच पे अवेलेबल रहता है। तो मैं आपको बता दूं, Goa में हर बीच पे आपको ईजिली वाटर स्पोर्ट्स अब अवेलेबल है। आपके लिए रिकमेंडेबल ये रहेगा कि आप फुल पैकेज लेंगे वाटर स्पोर्ट्स का, जो कि सिंगल पर्सन को पड़ता है फिफ्टीन हंड्रेड टू टू थाउजेंड के बीच में। उसमें paragliding, bumper ride, banana ride, सारा वाटर स्पोर्ट्स एक साथ आ जाता है। सिंगल वाटर स्पोर्ट एक्टिविटी थोड़ा महंगा पड़ता है, इसलिए पूरा पैकेज लेंगे तो आप फ़ायदे में रहेंगे। वैसे कुछ ज़्यादा टाइम तो लगता नहीं है, दो दो पाँच पाँच मिनट का हर वाटर स्पोर्ट रहता है, बट अगर आप सिंगल करते हैं तो चार्जेस आपको ज़्यादा लगते हैं। प्लस South goa में जो हमने कायाकिंग किया था वो 250 पर पर्सन था। ऑफ सीज़न में आप जाते हैं तो वो 200 भी आपको कायाक ईजिली मिल जाता है। बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि हम Goa में स्टे कहाँ पे करें, तो आप रिकमेंडेबल तो यही रहेगा कि आप कलंगुट चाहे अरम्बोल साइड स्टे कर सकते हैं North goa में। अगर South goa जाते हैं तो आप पालोलेम साइड स्टे कर सकते हैं। होटल या रिसोर्ट आप अगर बीच के पास रहते हैं तो आपका काफ़ी टाइम सेव हो जाएगा। काफ़ी सारी ऐसी प्रॉपर्टी हैं Goa में जो ऑन बीच भी अवेलेबल हैं आपको, तो आप वो भी ट्राई कर सकते हैं। प्राइसेस आपके ऊपर है, आप जैसी प्रॉपर्टी लेंगे प्राइस वैसा रहता है। वैसे आपको मिनिमम 500 से लेके हॉस्टल रूम Goa में स्टार्ट है। आपको अगर नॉर्मल रिसोर्ट टाइप का चाहिए तो 5000 तक भी रूम्स अवेलेबल हैं Goa में। सो, होटल के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन लोग ये पूछते हैं कि स्कूटी कहाँ से रहे। वैसे तो आप जहाँ स्टे करते हैं जिस होटल में स्कूटी आपको ईजिली वहीं से मिल जाता है, बट uh, बहुत सारे वेंडर्स भी आपको मिल जाते हैं।
Okay so next is best sundowner place क्या है Goa में, तो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में पूरा लिस्ट दे दूँगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं, जो भी आपको सूटेबल लगेगा आपके आसपास का, आप वहाँ पे जाके विज़िट कर सकते हैं। सो गाइज आई होप मैंने आपके सारे क्वेश्चंस के आंसर इस व्लॉग में दे दिए होंगे। सो आप बहुत इजीली अब Goa का ट्रिप प्लान कर सकते हैं। आपको मेरी Goa सीरीज़ कैसी लगी मुझे कमेंट में प्लीज़ बताइए। एंड uh, मिलते हैं नए व्लॉग में। Till then bye bye, take care.